हेलो फ्रेंड्स आज के इस फीडियो के अंदर हम देखेंगे कि हम यह के तुरू फोटो को कैसे एडिट कर सकते हैं उसके इंदर कोई भी मैनूप्लेशन करना हो तो हम कैसे कर सकते हैं पहले के टाइम में यह होता था कि उसको बहुत ही कॉम्प्लिकेटड प्रोसेस होता था बैक्राउंड को रिमूब करना लेकिन अब यह का जमान है तो हम इसको बहुत ही कुछी सेकेंड्स के अंदर हम कर सकते हैं आटमेटिक लिए प्रोसेस होता है इसको हम जनरेटिव यह कहते हैं तो देखते हैं कि हम कैसे इसको यूज लेंगे फ्री आफ कॉस्ट है सारा का सा इसको यूज लेने के लिए आपके पास एक मोबाइल फॉन होना चाहिए पीसी भी हो सकता है किसी और आपके पास इंटरनेट कनेक्टिविटी चाहिए तो उसके लिए आपको किसी पीसी या फिर मोबाइल के अंदर आपको ब्राउजर को उपन करना है जैसे मैंने आप गूगल क्रोम को ऊपन करने के पाद आपको गूगल के अंदर जाके लिखना है एड़ फायर प्लाई तो यहां पर मैंने लिए लिए तूल्स तो यहां पर जाओके वेबसाइट जब ओपन होगी तो आपके सामने एक इस वेबसाइट उपन होगी इसके अंदर आपको अलग-अलग तरह के टूल्स दिखाई देंगे यहां पर एक एक जामपल भी देरका है जैसे यहां पर लिखोगे आप जनरेट के अंदर डॉग इन आ स्वेटर तो आप इसे इमेज जनरेट करोगे जो एक डॉग है वह स्वेटर पहनावा होगा तो इ हां पर आपको जाने के बाद दर एक किरिएटर तो पर कली करना है ठीक है जैसे इस पर कली करोगे तो यह आप से अप्लोड है, image के बारे में पूचेगा, जो भी आपको photos का background, details पूस्सका अप्लोड करिए, ठीक है, तो यहां से मैंने photos को select कर रहूं, तो photos को मैंने select की है और उसको open कर लिया है, ठीक है, अब इस photos का सबसे पहले हम background को remote कैसे करते हैं, ठीक है, बैग्राण्ड को रीमौ करने के लिए आपके पास नीचे ऐस और अपसन धिया होगा बैग्राण्ड उसके आपको क्लिक करना है जैसरे आप उस पे क्लिक करोगे तो यह tam सेक्ड्ड में गे खी होगा तो यहां पर ने लिग कoof करना पड़ेगा आपको कि बैगराउंड क्या च़ही आपको तो मैं कुछ भी लिग देता हूं अब पूट ठीक है मैंने लिख दिया भी पूट सुटेबल बेग्राउंड तो कुछ भी यह उठा के इसका बेग्राउंड जो है सैट कर देगा तो देखते हैं क्या सैट करता है यह अपने अकोर्डिंग यहां पर नीचे की तरफ आपको multiple option मिलेंगे जैसे इन्होंने बेग्राउंड सेट किया और बहुत ही अच्छे तरीके से इसने सैट किया है यहां पर देख अलग लग तरह की वाल इसने सैट किये जो इस फोटोस के अगर्णिंग सुटेबल है तो यह इस तरीके से आप इसका गार्डन में खड़ा करना है तो आप लिग दोगे ना तो यह उस तरीके का बेग्राउंड भी सैट कर देगा उसके बाद अगर अलग हैरिस्टैल या कुछ भी अलग कलर चैंज करना चाहते हो कपड़ों का तो उसके लिए आपको क्या करना होगा कि यहां पर एड़ पर क् कि मैंने लिखा चैंज हैरिस्टैल तो देखते हैं यह क्या करता है तो यह प्रोसेसिंग कर रहा है यहां पर आपको मुल्टिपल मौर पे क्लिए करोगे तो और आपको अलग तरीक एक और देखने को मिल जाएंगा आप इन तीन में से कुछ भी पसंद नहीं आता है तो दे कपड़ों का कलर सकते हो कपड़ों कि स्टाइल चांज अब सकते हो तो यह सब्सक्राइब कर सकते हो तो यह सारी जेनेरेट्यू फीन्य फोटोस यह ँदिटिंग टूल को सब्सक्राइब आप बहुत